आज हम लोग एक बहुत जबरदस्त टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, private bank versus government bank. वो भी तब जब एक स्टूडेंट ने Private Bank Join कर लिया या फिर उसमें उसका सिलेक्शन हो गया, गवर्नमेंट सेक्टर का मोह उसे छोड़ नहीं रहा, घर परिवार सभी लोगों का दबाव है, Private Bank Join करके क्या होगा, गवर्नमेंट सेक्टर बैंक का प्रिपरेशन करना चाहिए। इसके पीछे वाजिब तर्क है। आज इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स पर हम लोग बात करेंगे। क्या प्राइवेट बैंक इतना बुरा है या फिर government bank Join करना ही है? देखिए, मैं ये कहना चाह रहा हूं, इसी समाज में दोनों ही बैंक एग्जिस्ट करते हैं और आप जानते हैं डिमांड सप्लाई इसका संबंध है इकोनॉमिक्स में। अगर Private Bank में काम करने के लिए लोग तैयार नहीं होते तो प्राइवेट बैंक खुलता कैसे, मुझे बता दीजिए। गवर्नमेंट सेक्टर में जाने के लिए अगर लोग इंटरेस्टेड नहीं हैं तो फिर गवर्नमेंट सेक्टर काम कैसे करेगा? आप जानते हैं कि एक ही बाजार में ब्रांडेड दुकानें भी होती हैं, सामान्य दुकानें भी होती हैं, फुटपाथ भी होता है और हर दुकान का अपना कस्टमर होता है, अपना मार्केट होता है। वैसे ही प्राइवेट बैंक का भी कस्टमर भी है, मार्केट भी है। उसमें लोग काम करना भी पसंद करते हैं, पैसा जमा करना भी पसंद करते हैं। सोचिए, प्राइवेट बैंक भी लोन देते हैं ना, गवर्नमेंट सेक्टर के बैंक भी लोन देते हैं। अगर गवर्नमेंट सेक्टर का बैंक ही सबसे अच्छा है तो फिर प्राइवेट बैंक से लोन कैसे मिलता है, कौन लोन लेते हैं? इसका मतलब यह है कि दोनों तरह के लोन की अपनी अपनी विशेषताएं हैं, दोनों तरह के कस्टमर की अपनी अपनी विशेषताएं हैं, दोनों तरह के एम्प्लॉइज की भी अपनी अपनी विशेषताएं हैं, खूबियां हैं, खामियां हैं, इसी समाज में एग्जिस्ट करती हैं। प्राइवेट सेक्टर का बैंक लोन क्या देख करके देता है, ये आदमी पे कर सकता है कि नहीं, भले ही उसका पिछला ट्रैक रिकॉर्ड 4-5 वर्षों का उतना अच्छा ना रहा हो। गवर्नमेंट सेक्टर बैंक एक नियम बना हुआ है, इसको फुलफिल करते हैं तो ठीक, नहीं तो नहीं मिलेगा, जाइए। वो ट्रैक रिकॉर्ड ज्यादा देखते हैं और प्राइवेट बैंक वाले क्षमता ज्यादा देखते हैं, दे सकता है कि नहीं पैसा, बस ट्रैक रिकॉर्ड कुछ भी रहा हो। प्राइवेट वाला लोन तुरंत दे देता है, लेकिन कस के लेता है, इंटरेस्ट भी लेता है। हमको जरूरत है तो हम लेते हैं ना लोन। गवर्नमेंट सेक्टर का बैंक तो लोन ही नहीं देगा यदि आप टर्म्स एंड कंडीशन पूरा नहीं करते। बोलिए, मार्केट में ये है ना स्थिति, इसीलिए दोनों के कस्टमर है ना। गवर्नमेंट सेक्टर बैंक में ज्वाइन करना भी मुश्किल है, निकाला जाना भी मुश्किल है। यही तो मजेदार बात है। किसी कारण से ज्वाइनिंग डेट पार हो जाए तो फिर कुछ हो जाए गवर्नमेंट सेक्टर बैंक में आपको मिलने वाला नहीं है। प्राइवेट में ऐसा नहीं है।
एंट्री आसान है तो एग्जिट भी आसान है। बड़ी आसानी से प्राइवेट बैंक में आप जा सकते हैं, लेकिन एग्जिस्ट कब करेंगे? जब आप परफॉर्म करेंगे, जब आप टारगेट पूरा करेंगे। टारगेट पूरा नहीं करेंगे तो प्राइवेट बैंक आपको नहीं रखेगा, तुरंत निकाल देगा। और गवर्नमेंट बैंक कोई टारगेट नहीं होता जी, पूरा कीजिए ना कीजिए, कोई आपको नौकरी से नहीं निकाल सकता है। इसीलिए तो लोग गवर्नमेंट सेक्टर बैंक में जाना चाहते हैं। किसी तरह से मेहनत करके एक बार एंट्री मिल जाए बस, उसके बाद तो लाइफ बन गया। फिर तो भगवान भी आएंगे तो सोचना पड़ेगा कि कैसे निकालें, इतना मुश्किल है। अगर निकाल भी देना तो कोर्ट में जाकर के जीत जाते हैं, माने निकालना लगभग असंभव सा है। और यही उसकी ओर आकर्षण का कारण भी है। विभिन्न कारणों में ये एक बहुत बड़ा रीजन है। तो मैं विश्लेषण कर रहा था, थोड़ा ध्यान दीजिए आप। गवर्नमेंट सेक्टर बैंक सुन के कैसा लग रहा है? प्राइवेट सेक्टर बैंक लग रहा है कभी भी निकाल देगा, टारगेट अचीव नहीं करेंगे, कितना बुरा लग रहा है। लेकिन अगर आप टारगेट अचीव करते हैं, कब अचीव करेंगे? जब आपके अंदर मार्केटिंग एबिलिटी हो, यदि आप प्रोडक्ट को समझा सकें, यानी वो स्किल अगर आपके पास है जिसके लिए कि व्यक्ति एमबीए करता है, तो प्राइवेट सेक्टर से अच्छा कोई बैंक नहीं है जी। प्राइवेट सेक्टर ऐसे एम्प्लॉय को खूब पैसे देता है, रखता है पकड़ के, जाने नहीं देता। दूसरी कंपनी के एम्प्लॉय को पकड़ पकड़ के लाता है, ज्यादा पैसा दे के लाता है, क्योंकि वो वहां टारगेट अचीव कर रहा है। मतलब कम समय में यदि बड़ा गोल हासिल करना हो तो प्राइवेट सेक्टर से अच्छा कुछ नहीं है। और गवर्नमेंट सेक्टर कोई काम न करे, मैनेजमेंट क्या कर लेगा? टाइम बाउंड प्रमोशन है, 3 साल हुआ, 5 साल हुआ, प्रमोशन तो होना ही है। और खूब अच्छा काम कर लीजिएगा तो क्या मिल जाएगा उसको? अगर 5 साल में प्रमोशन मिलता है तो क्या आपको 3 साल में मिल जाएगा, 2 साल में? ना, उतने ही समय में मिलेगा। और ऊपर से रिजर्वेशन रहेगा, तो प्रमोशन में भी रिजर्वेशन है, आपका जूनियर ही आपका बॉस बन जाएगा। ये गवर्नमेंट सेक्टर बैंक में जो आपको सर बोलते थे, आप उनको सर बोलिएगा, काम करना मुश्किल हो जाएगा। प्राइवेट में सब नहीं होता।
जो अच्छे काम करते हैं, टारगेट अचीव करते हैं, वो बहुत जल्दी वहां होते हैं जहां गवर्नमेंट सेक्टर का कोई भी एम्प्लॉय नहीं जा सकता। और एक बात है, मैं विश्लेषण कर रहा हूं, दोनों ही सेक्टर एग्जिस्ट करते हैं, दोनों की ही खूबियां भी हैं, खामियां भी हैं। अभी इलेक्शन चल रहा है 18वीं लोकसभा का, एक मजेदार एग्जाम्पल देता हूं, सुनिए। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा है, खूबियां और खामियां। अभी मुझे कई लोग बता रहे थे कि कई एम्प्लॉय जाने को तैयार नहीं है, तबीयत खराब है, कुछ का रियल में तबीयत थोड़ा गड़बड़ है, कुछ का बहाना भी है, इलेक्शन ड्यूटी है, नक्सल एरिया में जाना है, थर-थर कर रहे हैं, तबीयत भी खराब है, तो उन्होंने अप्लाई किया कि मेरी तबीयत खराब है, मुझे ये बीमारी है, मुझे वो बीमारी है। ऑफिसर ने क्या कहा पता? अच्छा अच्छा आप काम करने लायक नहीं है ना, तो मैं लिख के दे देता हूं कि ये आदमी अनफिट है ड्यूटी के लिए, इनको रिलीज कर दिया जाए। ना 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 ना, मुझे कोई बीमारी नहीं है, तुरंत एप्लीकेशन वापस ले लिया, चले आए। अब आप नाक रगड़ के मर जाइए, नक्सल एरिया में जाना पड़ेगा, चाहे बम से उड़ जाए, माइन से उड़ जाए, कुछ भी हो जाए, वहां पंखा नहीं है, गर्मी है, कुछ भी है, इलेक्शन ड्यूटी करनी ही पड़ेगी 48 घंटे से, और उसकी ट्रेनिंग होगी वो भी करनी पड़ेगी। गवर्नमेंट जॉब क्या होता है इन परिस्थितियों में समझ में आता है। अभी युद्ध हो जाए, सारे सरकारी कर्मचारियों को झोंक दिया जाएगा। अगर देश के पास पैसा नहीं रहेगा तो उनको पैसा नहीं मिलेगा, और बिना पैसा के काम करना पड़ेगा, काम छोड़ भी नहीं सकते, छोड़ देंगे तो अरेस्ट कर लिया जाएगा। यूक्रेन में क्या हो रहा है एग्जाम्पल देख रहे हैं ना, देख लिए सामने एग्जाम्पल है, सबों को झोंक दिया गया, नहीं पैसा नहीं देंगे, काम भी करना पड़ेगा, नहीं तो जेल जाइए। ये भी गवर्नमेंट सेक्टर है। असल में सब कुछ जब अच्छा अच्छा चलता है ना, तो हम लोग सिर्फ पॉजिटिव ही सोचते हैं, नेगेटिव के बारे में सोचते ही नहीं है। मैं डरा नहीं रहा हूं, मैं बता रहा हूं ये है। यूक्रेन में देख लीजिए, रशिया में भी देख लीजिए, रशिया में वो स्थिति नहीं है लेकिन फिर भी वहां भी देखिए। मैं ये कह रहा हूं कि गवर्नमेंट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर दोनों की अपनी विशेषताएं हैं। अगर आप स्लो एंड स्टडी ग्रोथ चाहते हैं गवर्नमेंट सेक्टर में, ये तो मैंने उन स्थितियों में कहा डार्क सिचुएशन कभी भी किसी भी सेक्टर में आता है, गवर्नमेंट सेक्टर में भी आ सकता है। लेकिन मैं ये सोच करके कह रहा हूं कि नॉर्मली गवर्नमेंट सेक्टर इसीलिए बढ़िया है, लोग जाना चाहते हैं, स्टूडेंट जाना चाहते हैं कि वो तो एक्सेप्शनल केस है। स्लो एंड स्टडी, एक बार जॉब में चले गए, कोई मंदी आए कुछ आए फर्क नहीं पड़ता, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते रहेंगे, जिंदगी एक तरह से सुनिश्चित हो गई, आप दूसरे काम भी कर सकते हैं, एक अलग तरह का सुकून मिलता है। इसके अलावा गवर्नमेंट सेक्टर की अपनी विशेषता है, उसका जो प्रॉफिट होता है वो सरकार का होता है, वो बंटता है, खर्च होता है देश पर ही, तो एक अंदर से फीलिंग भी आती है कि हम देश के लिए काम कर रहे हैं। ये इसका पॉजिटिव साइड भी है। प्राइवेट सेक्टर में कोई दर्द नहीं होता है, टारगेट अचीव किए तो ठीक, निकाल भी देगा। आपने बहुत टारगेट अचीव किया लेकिन आप कुछ ऐसी बीमारी से ग्रसित हो गए कि लंबी छुट्टी लेनी पड़े तो वो हमेशा के लिए छुट्टी कर देता है। मैंने दोनों का विश्लेषण किया, सोच लीजिए, हर आदमी का अपना उद्देश्य होता है। आपका उद्देश्य क्या है? यदि आपका उद्देश्य खूब पैसा कमाना है, कम समय में रिस्क लेने को तैयार हैं, तो प्राइवेट सेक्टर से अच्छा और कोई बैंक नहीं। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि हम इत्मीनान की जिंदगी चाहते हैं, शांति की जिंदगी चाहते हैं, निश्चिंतता चाहते हैं और इसीलिए हम बैंक में जाना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, तो गवर्नमेंट सेक्टर से अच्छा कोई सेक्टर नहीं। मैंने इसका एक विश्लेषण आपके सामने रखा है, अपने अपने अनुसार आप निर्णय लीजिए। Okay, bye, thanks.